आपने कभी ट्राई करके देखा है कि आप कोई मूवी देखने जा रहे हो और आपने उसका ट्रेलर नहीं देखा है? देखो यार, ट्रेलर नहीं देखने पर मतलब आपको कहानी का कुछ नहीं पता होता और जब आप मूवी देखने हो, देखते हो तो उसका मज़ा ही कुछ और होता है। मैं ये पहले ट्राई कर चुका हूँ। इससे पहले जो मैंने मूवी देखी थी वो ब्लड शॉट देखी थी, जिसका मैंने ट्रेलर नहीं देखा था और वो मूवी बहुत मुझे पसंद आई थी। और आज इस वीडियो में मैं कुछ एक ऐसी ही मूवी के बारे में बात करने वाला हूँ जिसका ट्रेलर मैंने नहीं देखा था, बस ऐसी वो मूवी मैंने स्टार्ट कर ली थी और सच में मैंने उस मूवी को बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Upgrade Movie के बारे में, जिसे डायरेक्ट और राइट एक ही इंसान ने किया, ले वैनल ने। अब अगर इस मूवी की कहानी की बात करूँ तो मैं कोशिश करूंगा कि इसमें मैं कम से कम स्पॉइलर दूं, क्योंकि मूवी इतनी अच्छी है कि मैं चाहता हूँ आप इसे एंजॉय करो। कोई स्पॉइलर लेके आप जाओगे तो उसका इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। तो ये मूवी बेस है फ्यूचर पे, जहां पर एक इतनी एडवांस technology आ गई है कि हर कोई, हर इंसान इस technology का आदी हो गया और उन्हीं इंसानों में से एक ऐसा इंसान भी है जो ये technology पसंद नहीं करता और अपनी लाइफ को वही पुराने ढंग से जीने की कोशिश करता है। इस इंसान का नाम है Grey और ये अपनी वाइफ के साथ रहता है जिसका नाम है Asha. तो ये दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा खुश हैं। इस मूवी में आपको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा कि किसी ट्विस्ट का इंतजार करने में, बस कुछ मिनट्स के बाद ट्विस्ट पर ट्विस्ट आने स्टार्ट हो जाते हैं। और ट्विस्ट आता है Grey की जो वाइफ है Asha, उसको मार दिया जाता है और Grey को पैरालाइज कर दिया जाता है। तब एक Grey का एक दोस्त होता है Eron, तो वो उसे ये सलाह देता है कि उसके पास एक ऐसी एडवांस चिप है, अगर वो उसे अपनी बॉडी में उसे लगवा लेता है तो उसका जो पैरालाइज शरीर है वो ठीक हो जाएगा। मतलब ठीक इस मायने में होगा कि भी जो एक ह्यूमन बॉडी है वो एक मशीन के तरीके से काम करने लगेगी। जो मशीन है यानी जो चिप है उसकी, उसके शरीर को वो चलाएगी, उसके कंट्रोल में नहीं होगा ये सब चीज़ें। अगर वो चिप उसके बॉडी में से निकाल दे तो वापस उसका शरीर पैरालाइज हो जाएगा। तो एक तरीके से इतनी एडवांस technology इसमें दिखाई गई है। और उसका दोस्त इसे ये कहकर भी मनाता है कि अगर तू ये चिप लगवा लेता है तो अपने जो तेरी वाइफ के जिसने मारा है तो उनको ढूंढ पाएगा। तो इस चीज़ में आकर Grey इन सब चीज़ों के लिए तैयार हो जाता है। वो अपने ह्यूमन शरीर में उस चिप के लगवाने के लिए वो रेडी हो जाता है। इस चिप को लगा लेने के बाद Grey के पास कुछ पावर्स आ जाती है, मतलब उसका शरीर, मैंने कहा, मशीन के तरीके से काम करना स्टार्ट कर देता है, मतलब एबिलिटी आ जाती है एक तरीके से लड़ने की। फिर ये चिप इससे बात भी करती है और हेल्प भी करती है कि इसकी पत्नी को किसने मारा था। और ये चिप केवल उसको ढूंढने में नहीं बल्कि इन जो मर्डरर थे इनको मारने में भी Grey की हेल्प करती है। Grey को अपनी वाइफ के कातिलों को ढूंढते ढूंढते कुछ बातों का पता चलता है, जिससे सच में ये जो मूवी है वो और इंटरेस्टिंग हो जाती है। देखो, मेरा बहुत ज़्यादा मन कर रहा है कि आप लोगों को वो जो चीज़ है, वो जो राज है वो बता दूं, लेकिन यार बहुत मुश्किल से अपने आप को कंट्रोल कर रहा हूँ, क्योंकि आप इंजॉय करो उस मूवी को। मैंने जैसे इंजॉय किया, मुझे कुछ नहीं पता था यार कैसे एबिलिटी आने वाली है उसके अंदर, या फिर क्या क्या स्टोरी रहने वाली है इस मूवी के अंदर। तो बहुत ज़बरदस्त आपको लगेगा अगर आपने इसका ट्रेलर नहीं देखा है, या फिर मैंने भी बहुत कोशिश की कि आपको कम से कम इस मूवी के बारे में बताऊं। बस मकसद यही है कि ये मूवी आप लोग जरूर जाकर देखो। I know ये मूवी 2018 में आई थी, काफ़ी सारे सोच रहे होंगे यार 2018 की मूवी आई हुई, अब तक तो बहुत सारे लोगों ने देख ली होगी। देखो यार, जैसे मैंने ये मूवी नहीं देखी तो मुझ जैसे बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्होंने अभी तक ये मूवी नहीं देखी, तो उनके लिए मैंने कोशिश की है कि स्पॉयलर्स ना दूँ। बट मेरा मन तो बहुत है यार आप लोगों को आगे की स्टोरी सुनाने में, बट बहुत मुश्किल से कंट्रोल कर रहा हूँ। खैर छोड़ो, अब एक्टिंग की बात करें तो एक्टिंग के मामले में जो Grey के कैरेक्टर ने जो यहाँ पे एक्टिंग अपनी परफॉर्मेंस दी है वो लाजवाब है। मतलब उसके फेशियल एक्सप्रेशन इतने ज़बरदस्त मुझे लगे। एक साइड उसकी बॉडी जो है एक अपने तरीके से लड़ रही है और उसका फेस जो है वो ना ना कर रहा है कि नहीं नहीं मुझे नहीं मारना। तो ये वाला सीन देख के मुझे बड़ा मज़ा आया। इसका स्क्रीन प्ले बढ़िया है, इसका डायरेक्शन बढ़िया है और एक स्टोरी में आपको एक नया कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है। और अब अगर इसकी कुछ कमियों की बात करूं तो मैं बस यही कहूंगा कि इसके अंदर जो फाइटिंग सीन है वो बहुत ही कम है। मुझे मतलब इतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन हो गई थी इस मूवी से कि हाँ यार इसके अंदर और ज़्यादा फाइटिंग सीन होने चाहिए थे। देखो फाइटिंग सीन ज़्यादा होने का मतलब यानी इससे एक्सपेक्टेशन रखना, ये जाहिर तौर से ये चीज़ें बताता है कि हम इस मूवी के साथ कितना कनेक्ट हो पाए कि हाँ हमें चाहिए था यार इससे और और फाइटिंग सीन इसके अंदर डालो यार, हमें और मूवी ये देखनी है। और जो इसके अंदर जो लास्ट वाला सीन है उससे मेरी ज़्यादा उम्मीदें थी कि यार इसको और बेटर भी किया जा सकता था। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि जो लास्ट वाला सीन है वो ख़राब था या फिर जो फाइटिंग सीन थे वो ख़राब थे, बल्कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त था। मैंने कहा ना कि आप लोगों की उम्मीदें तभी बनती हैं किसी चीज़ से वो बहुत ज़्यादा जब अच्छी होती है, और ये मूवी बहुत ज़्यादा अच्छी है और इसका सबूत यही है कि मैं इससे बहुत ज़्यादा कनेक्ट हो पाया। अगर दूसरी कमी की बात करूँ तो मैं यही कहूँगा कि ये मूवी जो है बहुत छोटी है। छोटी तो नहीं कहूँगा कि मतलब बस ये है कि जब हम इसमें देखते हैं, देखने बैठते हैं तो हमें पता ही नहीं चलता कब टाइम का, कब टाइम चला गया। वो शायद इसीलिए होगा क्योंकि इतनी एंटरटेनिंग मूवी है कि टाइम का पता ही नहीं चलता कि कब ये मूवी स्टार्ट हुई और ये कब ख़त्म हो गई। खैर मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा एट आउट ऑफ टेन स्टार। बाकी अगर किसी भी ने ये मूवी देखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी, और अगर नहीं देखी किसी ने तो प्लीज़ जाकर ये मूवी देखो। मैंने बहुत कोशिश की है आप लोगों को स्पॉयलर्स ना देने की, फिर भी शायद मैंने तो नहीं दिए हैं यार, मेरे ख्याल से मैंने कोई भी स्पॉयलर्स नहीं दिए, एक छोटी सी कहानी दी है। और अगर आप ट्रेलर देखोगे तो ट्रेलर में तो बहुत ज़्यादा चीज़ें दिखा देंगे, तो मैं कोशिश मैं यही कहूँगा कि ट्रेलर प्लीज़ मत देखना, बस ये मूवी जाकर देख लो। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।